मनोज जी, 28 उम्र, नोएडा से, आईटी इंजीनियर हैं। उनका एक प्रश्न है, मेरे परिवार वाले, ख़ास तौर से माता-पिता कहते हैं कि तुम्हें अलग से गुरु बनाने की क्या ज़रूरत है, हमारे खुद के गुरु महाराज हैं, उनको क्यों नहीं मानते? मेरा उनके साधना मार्ग में मन नहीं लगता, तो उनके मार्ग पर क्या चलूं? घर वालों को कैसे समझाऊं? कृपा बताएँ।
इस प्रश्न में कुछ दो तीन लेयर्स हैं और ये प्रश्न बहुत मित्रों का हो सकता है, सिर्फ मनोज जी का नहीं। इसको थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं। एक सुंदर बात जो भारत के कल्चर में है, जो भी हमारे भीतर आध्यात्म की पुकार आ रही है, आध्यात्म की तरफ, परमात्मा की तरफ कोई एक चाह हमारे भीतर जाग रही है, ये हमारे परिवार वालों के ही संस्कार हैं जो हम तक पहुँचे हैं। ये हमारे परिवार वालों के जो गुरु महाराज हैं, जिनको भी हमारे परिवार वाले मानते आए हैं, ये उन्हीं की लीनिएज से ये संस्कार हमारे तक पहुँचे हैं और आज हमारे भीतर आध्यात्म के प्रति, जीवन के प्रति इस तरह के प्रश्न उत्पन्न हो रहे हैं। तो पहली बात कि जो भी यात्रा हमारे परिवार वालों ने की या कर रहे हैं आध्यात्म की, हमारे भीतर उनके प्रति या उनके किसी भी गुरु के प्रति कोई निरादर ना हो, कोई निराकार ना हो, कोई कोई ऑपोजिशन ना हो। ये पहली बात हमें याद रखनी है। दूसरी बात हमें याद रखनी है, क्योंकि उन्हीं के गुरु महाराज और उन्हीं की साधना के संस्कार आज हमें साधना की तरफ प्रेरित कर रहे हैं, तो उसका धन्यवाद भी हमेशा मन में बना रहे। ये दूसरी बात हम याद रखें। अब जहाँ तक हमारी व्यक्तिगत साधना की बात है, इस पृथ्वी पे हर व्यक्ति बहुत ही यूनिक है। हम सब अलग-अलग तरह से, परमात्मा ने हम सबको अलग-अलग तरह से गढ़ा है और शायद इसी वजह से भारत में लाखों करोड़ों देवी देवताओं और मतों का एक समागम रहा है जिसको हम सनातन बोलते हैं। ये इसी वजह से रहा क्योंकि हम सब यूनिक हैं, हम सब की प्रवृत्तियाँ यूनिक हैं। हम अपनी प्रवृत्ति के अनुसार अपने गुरु, अपनी यात्रा, अपने भगवान, अपने साधना के पथ को चुनें और ये फ्रीडम सबके पास होना चाहिए इस पृथ्वी पे। आध्यात्म ऐसा विषय नहीं है कि जैसा आपके परिवार में चला आ रही है प्रथा आप उसी को फॉलो करेंगे। आपकी खुद की आपको यूनिक मार्ग जो भी आपके भीतर से, आपके हृदय से मैच करता हो, वो आपको खोजना होता है और ये सब हर व्यक्ति की व्यक्तिगत खोज है। तो बात साधना हर व्यक्ति की एक बहुत ही व्यक्तिगत खोज है। संस्कार मिलेंगे आपको माता-पिता से, उसका उसका थैंकफुलनेस हो, उसके प्रति कोई ऑपोजिशन ना हो, बट आपको अपना मार्ग खुद ढूंढना होगा, वो बहुत व्यक्तिगत विषय है।
अब थोपा थापी का तो खेल चलता नहीं है इसमें। जो भी आपके परिवार वालों के गुरु महाराज हैं, प्रथा है, आप अगर वो आपके भीतर कनेक्ट नहीं कर पा रहा तो आप उस पर चल नहीं पाएंगे। अब प्रश्न ये आता है कि घर वालों को कैसे समझाएं। मुझे लगता है इसमें कुछ समझाने वाली बात नहीं है। जिस दिन आपकी यात्रा, जो भी यात्रा आप चूज़ करते हैं, वो आपके भीतर फलित होने लगेगी, आपके घर वालों को उसके परिणाम दिखने लगेंगे और वो परिणाम देख के एक दिन ऐसा आएगा जिस दिन वे खुद इस बात को मानेंगे कि जो भी यात्रा, जो भी पथ, जो भी गुरु, जो भी संप्रदाय आपने चूज़ किया वो आपके लिए एकदम सही था। तो जैसे अंग्रेज़ी में बोलते हैं ना, the proof is always in the pudding. तो मेरा आपसे ये कहना होगा कि उनको समझाने की चेष्टा भी मत करें अभी, क्योंकि जिस लेवल पे अभी आप हो साधना के, आपके समझाने के सभी प्रयास विवाद में कन्वर्ट हो जाएंगे। ये मैं अक्सर देखता हूँ बहुत सारे साधक मित्रों के साथ, वे अपने घर परिवार वालों को समझाने की कोशिश करते हैं, इंटेंशन अच्छी है, बट भीतर साधना की स्टेबिलिटी नहीं है, जड़ें नहीं हैं अभी साधना के भीतर, और हर अच्छी इंटेंशन भी एक विवाद का रूप ले लेती है। तो वो प्रयास ही मत करो, वो गलती मत करना, क्योंकि विवाद से दरवाजे खिड़कियां बंद हो जाते हैं हृदय के, और इस पथ पे हमें किसी के भीतर के भी दरवाजे खिड़कियों को बंद नहीं करना है। अब ये प्रश्न था आपका कि घर वालों को कैसे समझाऊं। एक तरीका ये है कि ये, ये वीडियो उनको दिखाएं। हो सकता है इस वीडियो को देख के, मेरी वाणी सुन के, मेरा विचार सुन के उनको ये बात स्वयं समझ में आ जाएगी। और नहीं आए तो थोड़ा इंतज़ार करें, थोड़ा पेशेंस रखो, सारा फोकस अपने गुरु, अपनी साधना, अपनी यात्रा में लगाइए। जैसे जैसे फूल खिलेंगे महक घर वालों तक पहुंचेगी। वो प्रेम करते हैं आपसे, आपके ऑपोजिशन में नहीं है। हाँ, महक नहीं मिल रही उनको अभी। तो जितना प्रयास करोगे, जितना साधना में गहरे डूबोगे आप, उतनी महक फैलेगी। और इस पृथ्वी पे महक हर आदमी पकड़ पाता है। इस पृथ्वी में प्रकृति ने एक बड़ा अद्भुत खेल रचा है, जिसके भीतर भी धर्म की, आध्यात्म की या साधना की के फूल खिलने लगते हैं, उसकी खुशबू कठोर से कठोर व्यक्ति के हृदय तक पहुंचती है, खुशबू पहुंचती है। इस बात को जानें, इस बात को मानें, इस बात पे विश्वास करें और इस बात की तरफ बढ़ने का प्रयास करें। मुझे लगता है ये आपकी बहुत मदद करेगा। धन्यवाद।